गुड़ मॉनिंग दोस्तों मैं जजित सिंस अपतावाद है है एच्प एजुगेशन की माध्यम से आपके लिए जीके की एक संक्रा लेकर आया हूं जो की दिल्पुल निशुक्त है और यह उन TSP के चात्रों के लिए भी है जिन TSP चात्रों को विभिन प्रत्योगी एक्जाम के लिए TAD विवाल में चाय रिट किया है और जिसका काय एच्प एजुटेशन को दिया है इसलिए आप लोग सभी मिलके कंपेटिशन एजाम देयरी की लिए और उसी करम में हम बात कर रहे हैं कल हमने काली बंगा की बात की थी और काली बंगा की कुछ बाते हम लोगों हमें कल दिया जिसे जुते हुए खेर इसकी खोज किसने की इसका उत्खनन किसने किया दसरत सर्मा काली बंगा के बारे में क्या कहते हैं स्ट्वर्ट पिगट संकूर सिंदु सप्यता की कौन पौन सी राजदाईयां बताते हैं आधी बातों के लिए जोते वेखेट के प्राथी इंसाफ्ष आधी बातों की जानकारी हमने पर प्राफ्ट कीती करते हैं की हम उसी बीडियो को उसी काली बनगा को है वहीं से आगे रहते हुए और क्रमशर आगे बढ़ते ह्यों इससी की बात करते है कि ऐसी सी सोर्टि एक जबैँ यस्थी जानकारी में आपको थोड़ी बहुत यहानं बता दो कि यानि इसको बोलते हैं कारवन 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 कि डेटिंग कि चल्व कि इस विधी की खोज की है जॉन एफ लीवी इंपोर्ट नहीं है आपको कि यह इंडियन हिस्टिक अपाट है फस्ट पॉर्ट में एक बार एक वसन आए पार एक बार एमे के एक जाम पुछा था जोन एफ लेवी ने इसके खोज किये जोन एफ लेवी है अमेरिका की और इसकी थियोरी यह है कि किसी भी एक ऐसी वस्तू जो की कभी जीवित रही हो उसमें कार्बन बारा और कार्बन चौदा की मात्रा मोजोड होती है समय के साथ साथ कार्बन बारा की मात्रा तो एलेटी रहती है लेकिन कार्बन चौदा की मात्रा घटती जाती है कारवन 14 की जो मात्रा है वो घर्टी है और इस घर्टी ही मात्रा के द्वारा ही उस वस्तो की उम्र का उस वस्तो की प्राचीनता का पता लगा जाता है तो यह C40 विदी जो है कि किसी भी वस्तो की प्राचीनता या उस वस्तो की उम्र का पता लगाने के लिए किस विदी का तो सी 14 के अनुसार कालिबंगा है वह सब्सक्राइं वह सब्सक्राइशी जया नियुक्ति एक्षे कालीबंगा किपनी पुदानी है जो चया सक्सक्राइशी उठीकिल Нिदा जड़ी उसके अलावा अगर आपसे पूछे कि एक सभी लोग कमन किती पुरानी में बहुत है तर 2060 में इसापुरु की सभीता को महा जबता है इस इस्थान को महा जबता है काली बंगा के इस्थान वाला की सभीता में ये प्रोफेश्म दसर्सर्मा कि इसको सिंदु सब्विदा की तीस दादानी बनाते हैं और उसके अलावा यहां पर जुकल यहां कर संस्कृती प्राप्त होगी है जुकल जाद का अर्थ हम लोगों ने कल बात की थी और अब हम इसकी उमयका पता रगा हैं तो उमयदा को पता लादाने के जो वेग्यानिक विदी है वो C-48 leagues है उसकी जानकारिया में यहां पर यह एखी है जो एक लीविन है C-48 विदी को इदाद किया। उनोंने ही यह पता लगा है कि कार्भंबारा, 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 कीसी भी जिवित प्राणी में होता है और मर्ले के बाद, कार्भंबारा एसमिल रहता है, लेकिन कार्भंबारा, किकुएра, गटता लेकिन does it, 15 difference between carbon dal कार्भंबारा उस μας के माथने के आधार पर इसका पताता है प्रताएगी कितने बुरा है नेस्ट बात करते है यहां जो काली बंगा है वहां एक कुवा प्राप्त हुआ क्या वारत सुबाई कुवा और कुवे के बगन सात आयताकार यग्यवेदिया प्राप्त हुए है इतनी है, साथ आयताकार, यग्यवेदिया, देखिए, इंपोर्डेंट है, कई बार question पूछा गया है, साथ आयताकार यग्यवेदिया, तीन, चार, पांग, छे, और ये साथ है, हा přातर आयताकार, यग्यवेदियों को हम हमणबंड भी किया सकते हैं, या, अगर बतर य किसे हैं, कि सिंदू सब्डा में, धार्मिक विश्वास के तोर पर यग्यादिया या हमनबंड कहां से प्राप्त होँ रहा है, तो स्कालिकुन्दा से प्राप्त हो रहे हैं, या, काली काली वंगा देवी उपासना में देखिए, फ्लेंग बेचेन कर सकता है वो, कुस्थ है, काली बंगा में देवी उपासना चलिए हमन-कुण्ड या यग्जी वेदिया, या इसको फिर अनिनाम या इसे भुकारा जा सकता है, अगनी वेदिया, अगनी वेदिया, अगरी वेदियों के साथ कहां से प्राफ्त हो रहा है तो काली बंगा से प्राफ्त हो रहा है यह की वेदियों के साथ कहां से प्राफ्त हो रहा है तो कहां से प्राफ्त हो रहा है काली बंगा से अब जो ये हवन पुन है आयता का इन से पशु की जली हुई हड्डियां मिक्राप्त हुई पशु की जली हुई अस्तियां पहरे एक वा कुई के बगर में साथ आयता का यग्यवेदियां प्राप्त हो रही है साथ आयता का यग्यवेदियां, साथ आयता का हवन कुड़, साथ आयता का अग्यवेदियां और उन अग्यवेदियों पर पशु की जली हुई हड्डियां प्राप्त हुई इससे दो चीज़ें पता लगती है अब्गो पहले एक तो यहां दर्मे उपासना में या किसी देवी उपासना नवे या किसी भी धन में हमनकुंडों का उभ्योंक यह लागत था। दोसरा यहां पर अन्द विश्वास का भी कुछ तत्म मुझूद था कैसे कहा जा सकता है कि यहां जो हमन्पुन है उसके छोर पर उसके खिनारे पर पशूब की जली हुई हट्डिया प्राप्षोरी है और पशूब का वद्ध या पशूब बली देने का जो है वो एक प्रका काली बंगा में पशूब की बली दिया करते थे ताकि वह अपनी देवी जो है मात्र देवी है उनको खुष किया जा सकी है उनके द्वारा पशूब की जली हुई अस्तिया धार्मिक उपासना धार्मिक आस्ता का चिंड है प्रकार से अतना धेश्न सब्षक्राइं सक अगल समच करते हैं उंक अधिक संक्याहि है को है कि को संसे ब्रकान अवोर्मिक अज़िए कि मुईat है कॉम लिए और यहा जाता है कि उत्ले want सब्सक्राइब करें कि मात्र देवी की मूर्थियों की प्रधानता है के तो काली बंदा जो एक इस्था ने वहां पर मात्र देवी की मूर्थियों का प्रायभ अभाव पाया गया है प्रायभ अभाव किसका तो मात्र देवी की मूर्थियों का ठीक है यह मात्र देवी की मूर से एक बच्चे की खोपड़ी प्रात्त हुए है। बच्चे की खोपड़ी। जिसको हम कहा सकते हैं कपाल खंड बच्चे का कपालखंड भी प्रात हुआ है। इस खोपड़ी को जो बोल रहे है है. कपाल खंड अब इस बच्चे के कपाल खंड से छे छिडर मिले हैं क्यां मिले हैं एक दो टी चाफ पांच छे इस प्रकार से छे छिडर मिले हैं इससे यह बता चलता है कि यहां कपाल दोहन कपाल दोहन पेफी नेशन पेफी नेशन अध्वा शल्य क्रिया बच्चे के खौपड़ी मिले हैं कपाल खंड मिला हैं जिससे छे छिडर प्रकार होने से ऐसा कहा जा सकता है कि यहां कपाल दोहन की क्रिया कातैके शल्य क्रिया करना यहां की लोग जानते थे कि शर ऑगहा कि सिस्थान पर शल्य क्रिया के सास्थ प्राप्तर हो रहें तो गाली वंगा प्राप्तर हैं क्या को काल खंड मिला है कोपडी मिली है जिसमें छेश चिद्र है और छेश चिद्र में देखने के बाद है कि यहां कपाल दोहन टेफिनेशन शैलिक रिया इसको मस्तिक स्षोधन भी कहा जा सकता है मस्तिषक मस्तिषक स्षोधन कुछ शोधन की कृया का बता का लिदा से बता चलता है कि इसे कि चीजा का इन्हें यह शोद्ड हो रहा है देखिए पहले काली बंदा की जो समय है काली बंदा की काल प्रम है वो तेई सो बचार से सत्राइस विसाफ पूर्व है किसके अनुसार तो C14 कार्बन डेंटिंग चॉदा की अनुसार की थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम बाकी हम बात इंडियन हिस्ट्यू में करेंगे कार्बन डेंटिंग चॉदा का जो आविस्टार जो जांट एफ लिविदे किया है जो कि अमेरिका के विज्ञानी के और इस विधी के अनुसार किसी भी प्राची मस्तू क्यों रखा या प्राची इंता का पता लगाया जाता है यह विधी सी 14 पर काम करती है किसे 2100 सी 14 दोनों किसी पी जीवित प्राणि में होता है मरने के पाद सीव ट्वंटी के लेता है लेकिन सीव फॉर्टीन करमसर गढ़ता जाता है और इसी ये सीव फॉर्टीन विदी जो नुसार इसकी जो उम्र है काली वंगा की जो प्राची इंतायव 2300 से 2700 इसापुरो है राकि दुद्धे विजवार इसे 2400 से 2200 से सापुरो का मानते हैं यह अधिवेदियां प्राप्त हो रहा है इसे यह पता जलता है कि यहां पर धार्मिक उपासना में हवन कुंडो के साथ साथ पशुबली भी दी जाती थी पशुबली इंप्शुबली अंधर विश्वास का भी एक प्रतीक है कि यूँ आ जाए एक आलिमांगा में अंधर यू जो कि तृबूजा गाथ विद्या उसकी दो राजदानिया पहले पिगट के बाद प्रभशार रख दस्या सर्माव गाथ यहां पर मात्रदेव की मूर्खियों की ब्रधान था इसके विद्या काली बंगा में मात्रदेव की मूर्थियों का अभाव पाया गया था इससे पता करता है कि यहां पर कपाल दोहन की क्रिया की जाती थी अथ्वा मस्तिक्स सोधन का काली यहां पर किया जबता था इसका इसके थिन सोर्धियों क्यों सका है जया है जबता है जबता रावता है का दे जगाण है काली बंगा का जो विनाश के वो भुक्कम से माना जा रहा है भुक्कम से और इस भुक्कम का जो मूल था वो नहवाल शेत्र था जो भुक्कम का सेंटर था केंदर विन्दु था वो नहवाल शेत्र था और नहवाल जो है वो मोहन जोद्रों में इस्तित है में जेघकिए काली बंदागी कि निया राहत है, तो महन को ज़द्रों में, यह important रहा नेट्स, काली कि नाली व्यवस्ता का अभाव पाया गया पहला व्यवस्ता का अभाव पाया गया इसी को दूसरे रूप में वो कह देगा लकडी की नाली व्राप्थ होई है या कच्ची नाली व्राप्थ होई है या पेड़ के तने को खोबला कर बनाई गई नाली व्राप्थ प्राप्थ प्राप्थ। यहां पर नाली विवस्ता का लगव लगव अभाव पाया है इसे कहा गया है दोरगटीला या पस्षे में टिला जहां पर शासक वर्ग निवास करता है यह पूरवी टिला है किसी को बोलते हैं निचला नगा बात यहां भी आती है की दुरगटीले में कहीं पर एक दुवार हैं कहीं पर दो दुवार हैं लेकिन क्यों कालीमॉंगा के दुर्वटीले में चार दवार हैं! यह मात्र एस्ताण जहां पर दुर्वटीले में चार दवार हैं। बाकी हर जागा पर या तो एक हे, या दौट्वार है। इह धृहद रखना इसके धृत ह हें तिस contract पर दर्वाजों में दो पल्ले प्राफ्ट हो रहे हैं दो पल्ले प्राफ्ट हो रहे हैं लेकिन काली बंगा में दर्वाजों पर एक ही पल्ला प्राफ्ट हो रहे हैं काली बंगा में सवाधान के तीन तरीके प्राफ्ट हो रहे हैं समादी करण दूसरा आन्सित समादी करण और तीस राहे दाखो संसकार इसी दाख संसकार में कलर्ष सवालाम भी आता है सवालाम के तीन तरीके कौन कौन से पूर्ष समादी करण एक आन्सिक समादी करण और एक दाख संसकार और दाख संसकार में क्या आता है कलर्ष सवालाम भी इसी के अंदर के आता है पूर्ष समादी करण करण थे पूरी डेट गोड़ी को जमीन के अंदर गाड़ देना आंसिक समादी कार्ण यह हैं कि देड़ बोड़ी को एक पहाड़ी पर लेजा के रख देना और उसके बाद उसे इतना भी चील को हुए खाना चाहें खा जाए और जो अस्तिया बस्ती है ओन अस्तियों को एक गड़ा खोल के गड़ा तीसरा है दासन्सकार कि देड़ बोड़ कार्ण गड़ा नहीं को अस्तिया संध्यों किबर चना में खाना आते हैं अपको सवाधान के साथ स्वेविदे हैं ये सवाधान के तीन तरीके सिंदुभाटी सब्यता में मिलते हैं और तीनों के तीनों तरीके काली बंगा में भी प्राप्त होते हैं ये ध्यानत ना है आपको नेक्स्ट बात करते हैं हम काली बंगा से अंडाकार कब्र प्राप्त होई कैसी कपर पुरिं अंढां को कि तो आपको पता हो रहें एक रहे हैं कि तो इस सब गाणा गया कि काली के जो सबस्ट को नागल如果 प्स siлом कि तो उत्तर मेरी एच कली वरे में जहां से पहली बार सड़क को पक्का करने का साथ स्प्राप्त हो रहा है काली मंगा से प्राप्त हो रहा है उसके अलावा बेलना का तंदूर हमने बात कर लिए एक वार नो है कि संपूर सिंदु सर्विता में कहीं पर नहीं होए हैं हम इंडियन इस्वीपे भी बात करेंगे कि उटो की एक आंकन है वोहर उसे प्राप्त नहीं हुआ है लेकिन उसके बावजूर ओन्टो की हड्डियों के साख्ष प्राप्त हो रहे हैं काली मंगा से इंपोर्डेटम बनता है क्वेश्टन ओंट की अस्थियों के साख्ष कहां से प्राप्त हो रहे हैं काली बंगा से प्राप्त हो रहे हैं यह सब चीजिया हमको काली बंगा के अंदर पढ़नी पड़ेगी और इसके बाद का जो उलेख है काली बंगा का जो बसता है उसको हम कल दो पूरा करेंगे